श्री गनेशा या नमाहा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं सब्तम भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शान्त रहेगा प्रसन रहेगा आप टेंशन फ्री रहोगे जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिथी कापी मजबूत रहेगी अगर आप बिजनेस करते हैं और वो बिजनेस पार्टनर शीप में है तो वहाँ भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे अगर परसनल लाइप के बात करते हैं लव लाइप के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइप और बहतर बनने वाली है अपने पार्टर के साथ समय बिताना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसन नताव आनन से भरा दिन रहेगा घर परिवार में खुश्णमा माहोल रहेगा मैरिड लाइक भी इस समय में बहतरीन रहेगी अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आपके लिए समय बहतरीन रहेगा कॉंसेंट्रेशन अच्छी रहेगी ये समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए अपने टार्गेट सेट करें और उस और पूरी लगन से बढ़े काम्याबी मिल कर ही रहेगी अगर स्वास्थ की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो इस समय में आपका स्वास्थ भी अच्छा रहेगा मानसीक परिशानिया नहीं रहेगी योगा करे, प्रानयाम करे, सुबह टहलने जरूर जाये वीमारी आपसे दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और 6 अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा